गिरिराज प्रसाद मीणा, प्राध्यापक, राजनीति विज्ञान, राजकीय वरिष्ठ उपाध्याय संस्कृत विद्यालय, दौसा। आज हम स्वतंत्र भारत में राजनीति के अंतर्गत जो अध्याय नौ है, भारतीय राजनीति, नए बदलाव, इस पाठ का वीडियो जारी करने जा रहे हैं और यह कक्षा बारह राजनीति विज्ञान का अठारहवां और अंतिम अध्याय है। आज हम जो अध्याय नौ भारतीय राजनीति और नए बदलाव उन्नीस सौ नब्बे के दशक है, इसके अंतर्गत हमें अध्ययन करने जा रहे हैं। इससे पहले मैं थोड़ा आपको बताऊँ कि हमारी जो भारतीय राजनीति है, इसमें उन्नीस सौ चौरासी में जब प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या हुई और उसके बाद में राजीव गांधी को उन्नीस सौ चौरासी में देश के प्रधानमंत्री बने, उसके पश्चात भारतीय राजनीति में कुछ दल बदल, कुछ गठबंधन की ऐसी नई नीति आ गई जिसके तहत स्पष्ट रूप से उन्नीस सौ नवासी से लेकर के नब्बे, नवासी से या इक्यानवे से मान लीजिए, वैसे नवासी ही सही है क्योंकि इक्यानवे में फिर चुनाव हो गए थे, जब से लेकर के 2014 तक किसी भी पार्टी को स्पष्ट पूर्ण बहुमत नहीं मिल पाया अधिकांश समय में, और आपस में एक गठजोड़ की राजनीति रही। इस गठजोड़ की राजनीति के तहत क्या हमारे भारतीय राजनीतिक विकास पर क्या प्रभाव पड़े, क्या नए बदलाव आए। इसी बीच में एक राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद जैसा भी एक मुद्दा आया और उसका भारतीय राजनीति पर क्या प्रभाव रहा, तथा मंडल आयोग वो भी हमारे भारतीय राजनीति के अंतर्गत आया, उसका भी भारतीय राजनीति में क्या नया बदलाव आया। इन सारी बातों का अध्ययन हम इस पाठ्य पुस्तक के इस पाठ में करेंगे और उसमें हम ये भी देखेंगे कि जब हमने पिछले अध्याय में इंदिरा गांधी की हत्या के बाद जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने और इंदिरा गांधी के कुछ दिनों बाद उन्नीस सौ चौरासी में जब लोकसभा के चुनाव हुए तो राजीव गांधी की अगुवाई में कांग्रेस को इस चुनाव में भारी विजय मिली थी। 1980 के दशक से आखिर में के सालों में देश में ऐसे पाँच बड़े बदलाव आए जो हमारी आगे की राजनीति पर बहुत गहरा असर पड़ा। इस दौर के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण घटना है उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में कांग्रेस की हार और जिस पार्टी ने उन्नीस सौ चौरासी में लोकसभा की 415 सीटें जीती थी, वह उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में महज एक सौ सत्तानवे सीटों पर ही सिमट गई। दूसरा, यहाँ कांग्रेस इस बार बार अपना आंकड़ा सुधारते हुए सत्ता में इक्यानवे में पुनः आई और उन्नीस सौ नवासी की उस परिघटना की समाप्ति हो गई, जिसे राजनीति विज्ञान अपनी खास शब्दावली में कांग्रेस प्रणाली कहती थी। यह बात तो प्रकट हो गई कि कांग्रेस एक महत्वपूर्ण पार्टी के रूप में कायम रही और उन्नीस सौ नवासी के बाद ही देश पर किसी अन्य पार्टी के बजाय उनका शासन ज़्यादा दिनों तक रहा। लेकिन दलीय प्रणाली के भीतर जिस प्रकार से तीनों प्रमुखता से पहले के दिनों में थी, वैसी प्रमुखता अब नहीं रही। एक घटना तो एक महत्वपूर्ण बदलाव तो यह आया। दूसरा बड़ा बदलाव आया है कि राष्ट्रीय राजनीति में मंडल मुद्दा का उदय, जो 1990 में राष्ट्रीय मोर्चे की नई सरकार ने मंडल आयोग की सिफारिश को लागू किया और इस सिफारिश के अंतर्गत प्रावधान किया गया कि किसी भी प्रकार से किसी भी स्थिति में इस देश के विभिन्न भागों में मंडल विरोधी हिंसक प्रदर्शन हुए और हिंसक प्रदर्शन में अन्य पिछड़ा वर्ग को मिले आरक्षण के समर्थन और विरोध के बीच विवाद चला, जिसे मंडल मुद्दा कहा जाता है। और उन्नीस सौ नवासी के बाद की राजनीति में एक अहम भूमिका निभाई।
तीसरा विकल्प था विभिन्न सरकारों के दौर में जो आर्थिक नीतियाँ अपनाई वे बुनियादी तौर पर बदल चुकी थी। इसे ढांचागत समायोजन कार्यक्रम अथवा नई आर्थिक सुधार के नाम से जाना जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप शुरुआत में राजीव गांधी की सरकार के समय हुई और उन्नीस सौ इक्यानवे के बदलाव बड़े पैमाने पर प्रकट हुए। आज़ादी के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था जिस दिशा में चलती आई थी, वह अब नए आर्थिक सुधारों के कारण मूलगामी अर्थों में बदल गई। नई आर्थिक नीतियों के अंतर्गत आंदोलन और संगठनों की तरफ़ से भरपूर आलोचना हुई। बहरहाल इस अवधि में जितनी सरकारें बनी, वो नई आर्थिक नीति पर अमल जारी रखा। चौथी घटना का सिलसिला था कि अयोध्या स्थित एक विवादित जो ढांचा है, बाबरी मस्जिद के रूप में प्रसिद्ध के विध्वंस के रूप में हुआ। यह घटना उन्नीस सौ बानवे के दिसंबर के महीने में हुई और इस घटना के देश की राजनीति में कई परिवर्तनों को जन्म दिया और उनका प्रतीक बनी। इससे भारतीय राष्ट्रवाद, धर्मनिरपेक्षता पर बहस तेज हो गई। तो इन बदलावों का संबंध भाजपा के उदय और हिंदुत्व की राजनीति से है। आखिर बात यह है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में जब राजीव गांधी की हत्या कर दी गई, इसके परिणाम स्वरूप कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में परिवर्तन हुआ और राजीव गांधी चुनाव अभियान के सिलसिले में तमिलनाडु के दौरे पर थे, तभी लिट्टे से जुड़ी श्रीलंकाई तमिलों ने उनकी हत्या कर दी और उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में कांग्रेस सबसे बड़ी विजयी पार्टी के रूप में सामने आई। राजीव गांधी की मृत्यु के बाद कांग्रेस पार्टी ने नरसिम्हा राव को हमारे भारत का उस समय प्रधानमंत्री नियुक्त किया और उसी जब ही से ले इसे एक प्रकार से हम गठबंधन युग के नाम से जानते हैं। गठबंधन युग उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में जब कांग्रेस पार्टी की हार हुई थी, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि किसी दूसरी पार्टी को इस चुनाव में बहुमत मिल गया था। कांग्रेस अब भी लोकसभा में सबसे बड़ी पार्टी थी और बहुमत न होने के कारण उसको विपक्ष में बैठने का उसने फैसला किया था। तो राष्ट्रीय मोर्चा जिसमें जनता दल और कुछ अन्य क्षेत्रीय दल थे, मिलाकर इन्होंने सरकार बनाई। और इस पर विरुद्ध दो राजनीतिक समूह, भाजपा और वाम मोर्चा ने जिसको समर्थन दिया। इस समर्थन के आधार पर राष्ट्रीय मोर्चा ने एक गठबंधन सरकार बनाई, लेकिन इसमें भाजपा और वाम मोर्चा ने शिरकत नहीं की। अर्थात वो सरकार का समर्थन तो किया इन्होंने, लेकिन उसमें ये शामिल नहीं हुए। अब कांग्रेस की हार के साथ ही भारत की दलीय व्यवस्था में इसका दबदबा खत्म हो गया। और अध्याय पाँच में आपने कांग्रेस प्रणाली की पुनर्स्थापना की चर्चा भी हमने की थी। वहाँ आपको यदि याद हो तो 1960 के दशक के अंतिम सालों में कांग्रेस के एक क्षेत्र राज्य को चुनौती मिली थी, लेकिन इंदिरा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने भारतीय राजनीति पर अपना प्रभुत्व फिर से कायम कर लिया था और 90 के दशक में कांग्रेस की अग्रणी हैसियत को एक बार फिर चुनौती मिली। बहरहाल इसका मतलब यह नहीं था कि कांग्रेस की जगह कोई दूसरी पार्टी प्रमुख बन गई हो। तो इस प्रकार से इस दौर में कांग्रेस के दबदबे के खत्मे के साथ बहुदलीय शासन प्रणाली का युग शुरू हुआ और अपने देश में अनेक पार्टियाँ चुनाव लड़ती आई हैं और हमारे संसद में हमेशा कई दलों के सांसद भी रहे हैं। उन्नीस सौ नवासी के बाद एक नई बात देखने में आई। अब कई पार्टियाँ इस तरह उभरी कि किसी एक दो पार्टी को अधिकांश वोट या सीटें नहीं मिल पाती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि उन्नीस सौ नवासी के बाद लोकसभा के चुनाव में कभी भी किसी एक पार्टी को 2014 तक पूर्ण बहुमत नहीं मिला और इस बदलाव के साथ केंद्र में गठबंधनों का दौर शुरू हुआ। तो क्षेत्रीय पार्टियों ने गठबंधन सरकार बनाने में अपनी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यद्यपि 2014 और 2019 में लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिला है। अब इस गठबंधन की जो राजनीति है, गठबंधन की राजनीति है, इसमें नब्बे के दशक के तहत जो ताकतवर पार्टी और आंदोलनों के जो वर्कर साक्षी रहे, इन पार्टी और आंदोलनों ने दलित तथा पिछड़े वर्ग, दलित और पिछड़े वर्ग की नुमाइंदगी, ये महत्वपूर्ण बात है। दलित और पिछड़े नुमाइंदों की दलीलें की, जिससे अनेक क्षेत्रीय जो दल हैं वो क्षेत्रीय दलों ने किरदार भूमिका निभाई, क्योंकि इसमें जनता दल और कई क्षेत्रीय पार्टियाँ शामिल थी। इस बार सरकार को जो समर्थन नहीं दिया गया, भाजपा ने सरकार को जो समर्थन नहीं दिया था उन्नीस सौ नवासी में, वो संयुक्त मोर्चा की सरकार को कांग्रेस का समर्थन हासिल था। इससे पता चलता है कि भारत में राजनीतिक समीकरण किस कदर छुई मुई थी और उन्नीस सौ नवासी में भाजपा और वारमा दोनों ने राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार को समर्थन दिया था, क्योंकि दोनों कांग्रेस को सत्ता से बाहर रखना चाहते थे। इस बार वार मोर्चा ने गैर कांग्रेसी सरकार को अपना समर्थन जारी रखा, लेकिन संयुक्त मोर्चा की सरकार को कांग्रेस पार्टी ने समर्थन दिया। तो ये कुछ ऐसी बातें रही जो भाजपा और कांग्रेस एक दूसरे को आपस में सरकार से बाहर रखने का कार्य करने लगी और भाजपा को सत्ता से बाहर रखना कांग्रेस का आधार रहा। बहरहाल इन दोनों में दिनों में ज़्यादातर सफलता नहीं मिली और भाजपा ने उन्नीस सौ इक्यानवे तथा उन्नीस सौ छियानवे के जो चुनाव हुए, उनमें अपनी लगातार मजबूती की। उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी के उभर कर सामने आई। इस नाते भाजपा की सरकार बनाने को न्योता मिला, लेकिन अधिकांश दल भाजपा की नीतियों के खिलाफ होने की वजह से भाजपा की सरकार लोकसभा में बहुमत हासिल नहीं कर सकी। आखिरकार भाजपा एक गठबंधन, जो राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन राज था, के अगुवा के रूप में सत्ता आई और उन्नीस सौ अट्ठानवे के मई से उन्नीस सौ निन्यानवे के जून तक सत्ता में रही। फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में अक्टूबर में इस गठबंधन ने दोबारा सत्ता हासिल की और रा, राजग की इन दोनों सरकारों में अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री बने। उन्नीस सौ निन्यानवे के राष्ट्र सरकार में अपने जो निर्धारित कार्यकाल था उस निर्धारित कार्यकाल को पूरा भी किया। केंद्रीय सरकार के जो उन्नीस सौ नवासी के बाद के जो आधार रहे, उनमें कुछ अवधि में राष्ट्रीय मोर्चा और वाम मोर्चा के समर्थन से सरकार बनी थी और इसमें वीपी सिंह चंद्रशेखर देश के प्रधानमंत्री बने थे। फिर उसके बाद में इक्यानवे और छियानवे में कांग्रेस ए I D के तथा कुछ अन्य दलों ने मिलकर के सरकार बनाई, जिसमें पी नरसिम्हा राव रहे। फिर बाद में छियानवे में अटल बिहारी वाजपेयी आए और तिरानवे में इस प्रकार से विभिन्न समय पर अटल बिहारी वाजपेयी ने अट्ठानवे निन्यानवे में और उन्नीस सौ निन्यानवे से 2004 तक अटल बिहारी वाजपेयी रहे और मई 2004 से लेकर के 2014 तक कांग्रेस नीति संपर्क गठबंधन ने सरकार चलाई और इसमें मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री रहे और 2014 में राष्ट्रीय राजग अर्थात भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी दलों को स्पष्ट बहुमत मिला भाजपा को, जिसके परिणाम स्वरूप यहाँ बीजेपी की सरकार 2014 से निरंतर कार्यरत है। ये इस प्रकार से हमारे इस गठबंधन की स्थिति में रही और हमने दूसरे अध्याय के शुरुआत में पढ़ा भी था कि सा सालों में, शुरुआती सालों में कांग्रेस ने खुद को एक गठ बंदनुमा पार्टी थी और विभिन्न हितों, सामूहिक समूह और वर्ग के साथ रहते थे। इस परिघटना के को ही कांग्रेस प्रणाली कहा गया है। और पाँचवें अध्याय में जब हमने पढ़ा कि 1960 के दशक में विभिन्न समूहों में कांग्रेस पार्टी से अलग होने लगे और लोगों ने खुद ही पार्टी बनाना शुरू कर दिया, जिसके परिणाम स्वरूप 1977 के बाद के सालों में कई क्षेत्रीय दलों का उदय हुआ और इन्हीं कारणों से कांग्रेस पार्टी कमज़ोर होती गई और यहाँ विभिन्न छोटे छोटे जो दल थे, उन दलों के आधार पर कांग्रेस की जो वोट बैंक थी, वो वोट बैंक घटती गई और अन्य राजनीतिक दल, क्षेत्रीय दल पनपते गए, जिसके परिणाम स्वरूप सरकार में किसी प्रकार का सबको स्पष्ट बहुमत नहीं मिला और एक प्रकार से गठबंधन की सरकारें चली।